Hello students, operating system के इस next session में आप सब का एक बार फिर से स्वागत है Last chapter में हम लोगों ने computer के operating system का एक overview लिया था कि operating system क्या होता है और साथी साथ इसकी क्या-क्या functionality है आज हम लोग बात करेंगे different type of OS के बारे में तो चलिए आज के chapters पे हम लोग शुरुवात करते हैं Types of operating systems Type of operating systems के बारे में देखिया जाए तो type of operating systems शुरुवात से लेकर बार-बार बदलता चला जा रहा है अप्ग्रेड हुआ है सबसे पहले शुरुवात करते हैं batch operating system की batch word बच्चों जब भी आ जाए तो इसका एक मतलब होता है कि आप लोग कई सारे set of instructions को एक एक करके type करते चले जाते हैं या लिखते या फिर आप compute करने के लिए store करते चले जाते हैं और जब वो सब sequence हो जाता है तब उसको एक साथ execute कर देते हैं कहने का मतलब अभी आपको समझ आ जाएगा the user of batch operating system do not interact with the computer directly कहने का मतलब है जिस system पे batch operating system चल रहा होता है batch based operating system चल रहा होता है उसमें user computer पे सीधा बैटके काम नहीं करता है each user prepare his job on an offline device such as punch card and submit to the computer यानि कि punch card आप लोगों के बहुत पहले ही use को हुआ करते थे जब बहुत पुरानी computers हुआ करते थे उस बीच आपके सारा का सारा data जो था वो आप system पे direct input नहीं करते थे punch cards पर input करते थे मैं आपको दिखा देता हूँ punch cards तो यह बहुत पुराने समय की machines हुआ करती थी जैसे कि आप देख पा रहे होंगे punch card based तो इस पर सारा का सारा एक बहुत बड़ा सा यूं कहिए कि एक जैसे कि इस photo पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें एक user जो है वो एक punch card लेता था और उस पर type करता था पूरे के पूरे code अभी PC से directly connected नहीं है तो उसके बाद जब ये सारा काम हो जाता था तब पूरा उसने punch कर दिये सारे instructions तब जाके operator submit करता था तो इस तरीके से सभी users जो है अपने-अपने cards punch करते थे जब सब काम हो जाता था तब system पे लाकर उसको इखटे process में डाल दिया जाता था तो ये होता था punch card लेकिन इसमें कई सारे नुकसान होते थे सबसे पहले तो user और आपका जो system है उसमें कोई interaction नहीं है कोई तालमेल नहीं होता था CPU is often ideal because the speed of the mechanical input output device is slower than the CPU अब जो पुराने समय के CPUs हुआ करते थे उतना high performing नहीं हुआ करते थे इसलिए slow भी रहते थे और priorities भी नहीं होती थी मतलब कि अगर आप मालीजे 10 लोगों ने अपने job order लगा दिये तो किसका पहले होना है किसका बाद भी होना है इस तरीके का कोई भी facilities अवलेबल नहीं थी उसके बाद अपग्रेडेशन हुआ time sharing operating systems आए क्या है in time sharing operating systems में time sharing is a technique which enable many people located at various terminals to use a particular computer system at the same time यानि कि जब कई सारे people हैं या कई सारे users हैं वो अलग-अलग terminal पर बैठे हुए हैं और एक ही systems को चला रहे हो उस case में time sharing और multi-tasking बहुत ज़रूरी होता है multi या मलकी हो सकता है कि बड़ा सा मान लीजे एक offices है उसमें system एक ही लगा है लेकिन एक operator बैठा है एक reception पे है, एक logistic में है कई सारे operator एक ही system पे काम कर रहे हैं तो processor time which is shared among the multiple users simultaneously is termed as a time sharing तो processor तो एक ही है लेकिन वो कई user से data ले रहा है तो उसको time sharing की accordingly perform करना पड़ेगा the main difference between multi program batch systems and the time sharing system is that in case of multi program batch system objective is to be maximum processor use whereas the time sharing objective is to be minimum कहने का मतलब है जो पुराने batch wise system हुआ करते थे अगर उसमें multi program यानि कई सारे program एक साथ चलाया जाते थे तो processor का अधिकतम इस्तिमाल करना पड़ता था जबकि time sharing में क्या होता है आप multiple programs एक साथ चला दीजे लेकिन कम processor speed पर भी काम कर जाता है because सब के बीच में time बाट दिया गया है कि पहले आपका फिर आपका और फिर आपका multiple jobs are executed by the CPU by switching between them भाई आप लोग ये समझ लीजे कि एक teacher है और उसके सामने एक साथ कई subjects की copy या रध दी गई तो आप उसके पास हाथ तो दो ही है तो वो maximum दो ही अगर वो बहुत ही talented है तो दोनों हाथ से भी check करेगा तो दो ही तो कर पाएगा बाकि सब उसने एक के बाद एक के बाद sequence पर लगा दी तो आपको वही समझ आ गया होगा जैसे मैंने teacher वाला example दिया अब इसमें कई सारे फैदे भी है कि आपका जो सबसे बड़ा फैदा तो है कि एक quick response है duplicate, avoid duplication of softwares softwares का duplication होने से बच जाता है आपके CPU को ideal time मिलता है access time refuse होता है यूँ करिये कि अच्छा खासा time use कर सकता है लेकिन कुछ खामिया भी है जैसे reliability नहीं है उन पर पूरी तरीके से भरोसा नहीं किया जा सकता data communication data का एक दूसी जगे भेजने और पाने में दिक्कत होती है और security का issue होता है तो ये सारी चीजें आपके time sharing operating system पर हुआ करती थी आगे बढ़ते हैं next हमारे पास kind of operating system है उसका नाम है distributed operating system distributed operating system ये किस प्रकार का है ये प्रकार का multiple central processor है जो server multiple time applications एक साथ में multiple users से करा सकता है इसका मतलब समझ रहे हैं इसमें कई सारे processor एक साथ काम करते है the data processing job are distributed among the processor according to which one can perform each job more efficiently इस प्रकार के OS में आपको multiple CPUs मिलेंगे multiple cores मिलेंगे और इन सब के बीच में communication network होगा जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि आप multiple CPUs हैं सब के अंदर अपनी cache memories है अपनी hard disk controls हैं ये सारी चीजे तो distributed में एक फायदा ये रहता है कि कई सारा काम बढ़ जाता है अब जैसे माल लिजे कि आपको एक practical life में example देखना है तो आपके यहाँ पे overall एक function हो रहा है माल लिजे एक birthday party है तो वो function तो हमारा birthday party है लेकिन हमने अपने याद distributed कर रखा है एक को काम दे रखा है तो महलवाई का काम देखोगे एक को decoration का देख दिया एक को guest का दे दिया तो सब के पास अपना-पना brain है उसके accordingly वो perform कर रहा है तो the processor communicate with one another through the various communication line तो हैं तो बले अलग-अलग processors लेकिन यह सभी आपस में जुड़े हुए है high-speed bus या telephone lines के तुरू there are the several refers as a loosely coupled systems or a distributed systems processor in the distributed systems may vary in size and functions these processes are referred as site nodes and a computer and so on तो आपको यह तो समझ आ गया होगा कि distributed net जो एक प्रकार का OS है multiple processes के अंतरगत काम करता है जिसमें आप multiple tasks एक साथ करवा सकते हैं अब इसके कुछ फायदे भी है with resources sharing facility user at the one site may able to use the resources available at another site अब एक user यहाँ पर है वो एक site पर काम कर रहा है उसको दूसरी users का जगे का इस्तिमाल करना है तो वो दूसरी users का भी processing में इस्तिमाल कर सकता है या use कर सकता है data exchange fast है speed up होता है अगर कोई one site fail हो जाती है तो remaining sites continue करती है एक processing unit अगर गरबड़ हो गई तो ऐसा नहीं है कि पूरा OS गरबड़ कर जाएगा customers को अच्छी services दे सकते हैं और host system पर load का भाव कम हो जाता है reduction of loads का मतलब हो गया कि एक ही system अगर होता एक processor होता उससे सब काम ले ले होते तो और जादा उस पर workload बढ़ जाता इसमें delay इसमें यू कह सकते है reductions हो जाता है तो यह कुछ फाइदे हैं इसके next हमारे पास है network operating systems network जैसा नाम network means आप लोगों के कई सारे system में एक साथ लगे हुए है और कई सारे systems पर एक साथ काम लेना है जिसमें कि आज की डेट में आपने Unix, Mac, Novel यह सब सुना होगा चली जानते हैं इसके बारे में जैसा कि नाम है network operating system इसमें आप देख रहोंगे कि हम लोग एक network बनाया हुआ है दे रखा है और इसी में सारा काम लेते हैं यह स्टोर करते हैं तो network का basically यही काम है तो network इस पूरे operating system के लिए हमने network based operating system server पे run करा दिया है और उस server के थूँ हम लोग अपने data, user, group सभी का इस्तेमाल कर पा रहे हैं यानि कि इन में जो operating systems होगा आपके इन clients पे नहीं रहता clients जो हैं वो login करते हैं clients में अपना independent operating system तो रहता ही है लेकिन वो server पे login करते हैं permissions प्रवाइड होती हैं और उसके बाद फिर वो server से access कर पाते हैं तो यह primary purpose of server network operating system to allow sharing file and printer among the multiple अब आलिजे इसमें आपके file हैं खुब सारी अब सभी clients को file use करनी है तो network operating system अगर इसमें डाल देंगे और permission rights दे देंगे तो सभी clients या जिस client को हमने permission दी वो आराम से अपने network का file share कर सकता है printer share कर सकता है यह सब काम है और यह आज की date में सबसे बड़िया operating system इसी तरीके से काम होता है एक बड़े banks और बड़ी organizations में network operating systems के बहाव पर काम किया जाता है एक example के रूप में Microsoft का server 2008, Unix, Linux यह सभी आप लोगों के server based या network based operating system है इसके कई सारे फायदे हैं सबसे पहला centralized server है centralized का मतलब है सारा data एक में है सब में अलग-अलग रखने की जरुवत नहीं है security बहुत अच्छी है कोई भी बिना permission के server से data नहीं ले सकता आपको technology में upgrade करना असान है मालिजे कि आप लोगों को यहाँ पर यह system में कुछ up gradation करना है server में कोई up gradation करना है तो system को बंद करने की जरुवत नहीं है बाकी network पे shift करके काम किया जा सकता है remote access कर सकते है यहाँ से बैठा बैठा आदमी दूसरी जगे के system को access कर सकता है यह सब benefit है लेकिन कुछ नुकसान भी है बड़े costly आता है सारा का सारा दारोमदार central पर depend होता है और इसको regular maintenance और upgradation की जरुवत पढ़ती रहती है तो बचों यह है आप लोगों का network operating system next बढ़ते हैं हम लोग real time operating system पर और इसी के बाद आता है हमारे सामने real time operating system यह किस प्रकार का आता है real time बचों जबी भी आए एक word तो इसका मतलब समझ लेना एक तरह से live ही कह लीजिए जैसे for example stock marketing तो stock marketing में अगर shares का up and ground होता है तो इस case में आपको वो तुरंत live दिखता है तो वो एक प्रकार का real time बेस पर काम करने वाला software है operating system भी कुछ इसी तरह के का है तो real time system is defined as a data processing system in which the time interval required to process and response to the input is so small that it controls the environment अब जैसे कि for example मुझे माल लिजे कि आपका system control करना है या मुझे remote networking पर कोई काम करना है तो मैं यहां से अगर आपके system को use करना शुरू करता हूँ तो मैं यहां पे mouse को जो click करूँगा या input दूँगा और आपके system पर जो output लिख लेगा जबकि देखा जाये तो इसमें time लगना चाहिए लेकिन हमारे पास real time based operating system में एक benefit यह रहता है कि दोनों काम होने और input के बीच का समय बहुत ही अंतराल कम होता है तो उसको देखने में लगता है कि वो हमेशा online ही है clear तो the time taken by the system to the response to the input is display as a required updating information in the term of response time तो response time क्या होता है response time वो ही time है जिस बीच आपका system response यानि कि आपका system result दिखा देता है जैसे कभी का वर आप देखते होंगे पुरानी समय के जो televisions होते थे उन televisions को जब आप on करते थे तो वो धीरे धीरे करके पूरा on तुरंत नहीं on होते थे तो हम कहते थे पुराने समय के monitors का response time बहुत low होता है अब अगर आप देखते हैं तो आपका system on होते ही तुरंत ही आपके screen पर fluctuate हो जाता है या फिर अब अगर आप कोई दूसरी screen लाते हैं तो तुरंत output आ जाता है तो response time एक वो time है जो की आपका system ले रहा है input करने के बाद आपने click किया, input किया response time बहुत अच्छा है तो तुरंत output आपको दिख गया तुरंत उसका आपका display आ गया तो ये तो होता है real time तो I think आप लोगों को समझ आ गया होगा अब इसमें बहुत सारी चीजें है जो example के रूप में आप यूज़ करते हैं जैसे कि weapon systems डिफेंस में अब भही अगर आपको कोई fire करना है remotely कोई gun fire करनी है तो ऐसा तो है नहीं कि आप अभी यहाँ पे इंटर मार दे, थोड़ी देर बाद वेट करें अच्छा अब घूमेगा अब fire होगा ना, वो तो at a moment होना चाहिए ना medical imaging जैसे कि आप देखते होगे sonography या फिर आजकल जो endoscopy होता है तो आपको जबी भी कोई patients की body के अंदर नली डाल के जो आपका doctor है वो देखता है तो उसको real time images दिखती है यह नहीं की past की है industrial control, robots, home appliances, traffic controls इत क्या दी तो मेरे खाल से आपको यह part समझ आ गया होगा कि आपके different type के operating systems क्या होते है चले अब हम लोग shift करते हैं अपने next chapter पर जिसका नाम है operating systems हमें क्या-क्या services देता है वैसे मैंने इसके बारे में थोड़ा सा overview बता दिया है फिर भी आप जल्दी से देख लिजे system, operating system जो OS है हमें किस प्रकार की services प्रवाइड करता है जिसमें की program को execute करना input, output जो हमारे पास data आ रहा है और जो जा रहा है वो file systems को manipulate करना communicate करना error detect करना resource allocation करना और protection तो हम लोग अगले chapter में इसी के बारे में बात करेंगे छोटा सा chapter है कि हमारा operating system हमें क्या-क्या सुविधाय प्रवाइड करता है